Hello viewer, myself Garima Pal. Today I am discuss the second part of additives type. First part में हमने कैटलिस्ट पढ़ा था, सेकंड टाइप में हम सेकंड पार्ट में हम accelerator पढ़ेंगे। accelerator क्या होता है? किसी भी केमिकल रिएक्शन की रेट को इंक्रीज करना, यही काम हमारा कैटलिस्ट करता है। लेकिन कैटलिस्ट क्या करता है, उस सब्सटेंस में, उस रिएक्शन में मिक्स नहीं होता, लेकिन accelerator उसमें मिक्स होता है, यानी कंज्यूम होता है उस रिएक्शन रेट में। Accelerator are substance that can bond, mix और disturb another substance and cause an increase in the speed of the natural or artificial chemical process. Accelerator वह सब्सटेंस है जो किसी भी प्रोसेस की बॉन्डिंग, मिक्सिंग को इम्प्रूव करता है, जिसके कारण क्या होता है, केमिकल प्रोसेस का नेचुरली या आर्टिफिशियली केम स्पीड इंक्रीज हो जाती है। accelerator हमारे चार टाइप के होते हैं जो हम अपने प्लास्टिक में यूज़ करते हैं। Cobalt naphthenate, cobalt acetate, manganese naphthenate, dimethyl aniline. First cobalt naphthenate. Cobalt naphthenate हमको बैंगनी कलर में मेटालिक सॉफ्ट लिक्विड होता है। इसमें 8% कोबाल्ट मेटल होता है तथा इसके द्वारा क्लियर कास्टिंग में पिंक कलर प्राप्त होता है। जब हम यूज़ करेंगे एज अ रॉ मटेरियल, हमारे बैंगनी कलर का रहता है, देन कास्टिंग के बाद ही हमको पिंक कलर में प्राप्त होता है। कोबाल्ट एसीटेट भी हमारा मेटालिक सॉफ्ट होता है, जिसमें हमारा 17% मेटल प्रेजेंट रहता है। इसके प्रयोग के द्वारा तीव्र जेल फॉर्मेशन होता है तथा उसमें होने वाला डाई कलर भी कम होता है। यह कोबाल्ट नेप्थेनेट की अपेक्षा सस्ता मिलता है। मैंगनीज नेप्थेनेट यह वह लिक्विड होता है जिसमें 8% मेटल होता है। इसके प्रयोग से कॉपर मिथाइल हाइड्रोपरऑक्साइड अधिक प्रभावशाली होता है। लो एक्स एक्सोथर्म के साथ करिंग के लिए मैंगनीज नेप्थेनेट का प्रयोग किया जाता है। डाईमिथाइल एनिलिन हमको लिक्विड फॉर्म में मिलता है। इसका प्रयोग हम रूम टेम्परेचर पर करिंग के लिए करते हैं। जब इसे बेंजोइल परऑक्साइड के साथ प्रयोग करते हैं, एक्सेलरेशन को हमेशा संबंधित कैटालिस्ट के साथ यूज़ करते हैं, हम इसको सिंगल यूज़ नहीं करते हैं। Thank you so much.